का नाम है IGST Act 2017। इसको हम लमसम बोलते हैं इंटीग्रेटेड टैक्स, यानी कि ऐसा आईजीएसटी एक्ट जो इंडिया में सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों कंबाइंड मैनर में इम्पोज करती हैं, उसको हम आईजीएसटी कहते हैं। आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि इसमें आप इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट की बात करते हैं। अगर इंटर स्टेट सेल है तो बताओ कौन से टैक्स लगते हैं?
IG
IGST. और अगर विद इन स्टेट यानी कि एक ही राज्य के अंदर इंट्रा स्टेट सप्लाईज हैं तो कौन सा टैक्स लगता है?
CGST SGST.
SGST. ठीक है, तो जो central government inter state transactions पे लगाती है उसको हम आईजीएसटी कहते हैं। इंडिया में इन टैक्सेस के कंबाइन होके लगने से पहले यानी कि जीएसटी से पहले जो टैक्सेस लगते थे वो स्टेट गवर्नमेंट अपने अकॉर्डिंग लगाती थी, जिनको हम स्टेट टैक्स के नाम से जानते थे, अलग-अलग टैक्सेस होते थे। उसके बाद सेंट्रल लेवल पे यानी कि अगर कोई ट्रांजैक्शन एक स्टेट से दूसरे स्टेट के बीच में हो रही है, जिसको अब हम आईजीएसटी बोलते हैं, पहले हम इसको सेंट्रल सेल्स टैक्स के नाम से जानते थे, that was called CST। जो आपने पढ़ा था सीएसटी, वैट, ये सब अलग-अलग टैक्स थे। तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मर्जी से लगाती थी और स्टेट गवर्नमेंट अपनी मर्जी से टैक्सेस लगाती थी। सभी गुड्स और सर्विसेज को इंक्लूड किया जाता था, सर्विसेज को गुड्स के साथ ही इंक्लूड कर लिया गया था। रेट ऑफ टैक्स जो इम्पोज होती थी वो हर स्टेट की अपनी विश के अकॉर्डिंग लगती थी। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कोई भी अलग से प्रोविज़न नहीं था कि सर्विसेज को गुड्स से अलग माना जाए, चाहे आपने गुड्स को इंपोर्ट किया हो, एक्सपोर्ट किया हो, इसके लिए स्टेट टैक्स कितना टैक्स लगाए वो डिस्क्राइब नहीं था। अगर कोई टैक्स इंडियन टेरिटरी में लग रहा है तो कितना टैक्स लगना है, कौन से स्टेट में लगाना है, ये सब चीज़ें पहले क्लियर नहीं थी। सिर्फ आप एक सेंट्रल सेल्स टैक्स लगा देते थे, उसके ऊपर कोई वैट नहीं, कोई अलग से ड्यूटी नहीं, या फिर आप हर जगह पे जैसे जैसे ट्रांजैक्शन कर रहे थे आप बार बार टैक्सेस इम्पोज कर रहे हो, अलग अलग नाम रख रहे हो उन टैक्सेस का। इन सब कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए पार्लियामेंट ने एक कंबाइंड टैक्स बनाया, that was GST. और अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात की करनी थी तो उसमें हमने कहा कि चाहे आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो इंडिया में वो कंज्यूम नहीं हो रहा है, जहाँ पे आपकी गुड्स या सर्विसेज कंज्यूम हो रही हैं, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होने की वजह से आप वहाँ पे टैक्स लगाओ जहाँ पे आप सप्लाई कर रहे हो। उसके बाद अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो तो इंडियन टेरिटरी में अगर कोई चीज़ एंटर कर रही है तो वो चीज़ डेस्टिनेशन बेस्ड होने की वजह से इंडिया में टैक्सेबल होगी और उस राज्य में टैक्सेबल होगी जिस राज्य ने इंपोर्ट किया, यानी कि रिसिपिएंट का प्लेस, जो हम प्लेस ऑफ सप्लाई में ऑलरेडी कर चुके हैं। तो इन सब टैक्सेस को लगाने के लिए कंबाइंड मैनर में टैक्स बनाया गया, that was IGST. IGST central government और जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशंस पे बनाया गया है। जीएसटी एक्ट जैसे ही बनाया गया, 2017 में उसके साथ ही अलग से एक्ट्स बनाए गए थे, लेकिन सारे प्रोविजंस वही सेम थे, सिर्फ एक्ट का नाम अलग से रख दिया गया आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी। GST Act 2017 के जितने भी प्रोविजंस हैं वो वही सारे प्रोविजंस आईजीएसटी के हैं, वही सारे प्रोविजंस सीजीएसटी एक्ट के हैं। अब बात आती है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की। स्टेट गवर्नमेंट जो टैक्स लगाएगी that was SGST. आपने कहा था कि जो भी टैक्स लग रहा है अगर एक ही स्टेट में लग रहा है, इससे पहले जो टैक्स था वो सिर्फ एक ही स्टेट अपने नाम से लगाती थी, लेकिन अब जीएसटी के अंडर जो टैक्स लगेगा, अगर किसी एक स्टेट की सेल पे टैक्स लग रहा है तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का भी शेयर होगा, क्योंकि अगर आप जिन गुड्स को अपने राज्य में सेल कर रहे हो, हो सकता है वो गुड्स आपने कहीं बाहर से मंगवाई हो, यानी कि इम्पोर्ट की हो। अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो तो उस केस में कोई भी राज्य इंडिपेंडेंटली काम नहीं करता है, उसे सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल लेनी है। इसीलिए इंपोर्ट की गई गुड्स के ऊपर हम आईजीएसटी लगाते हैं ताकि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों में उसका 50-50 शेयर किया जा सके। ठीक है बच्चे, क्लियर? गर्ल्स क्लियर है यहाँ तक?
Yes ma'am.
उसके बाद हमारे पास आती है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट को स्पेसिफिकली हमने डिनोट किया था या तो सीजीएसटी से या फिर आईजीएसटी से। तो अब हम जो कर रहे हैं IGST Act, IGST Act को पूरी तरह से कौन इम्पोज करता है? Central government. और जिस राज्य से निकल के वो सप्लाई आई है और जिस राज्य में कंज्यूम हो रही है, दोनों राज्यों को मिला के फिर 50-50 इसमें भी शेयर किया जाता है, लेकिन इसमें जो मेन कंट्रोल है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का रहता है। ठीक है बच्चे, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना IGST Act. सबसे पहले आपको दिया हुआ है इंडिया में ड्यूअल जीएसटी लगता है, हमें पता है ड्यूअल यानी कि सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों गवर्नमेंट मिलके साइड बाय साइड टैक्स लगाती हैं। अगर यूनियन टेरिटरी है तो एक यूनियन टेरिटरी भी हो सकती है, एक स्टेट भी हो सकती है। इंटर स्टेट है तो हम आईजीएसटी लगाते हैं, इंट्रा स्टेट है तो हम सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाते हैं। उसके बाद जो IGST Act बनाया था आपके कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया था बच्चे, कौन सा अमेंडमेंट था वो? गर्ल्स, संविधान में हमने संशोधन किया था जीएसटी के लिए, वो कौन सा संशोधन था?
एक मिनट कितना मैम एक वन ज़ीरो वन।
एक सौ वन ज़ीरो वन, एक सौ एकवां संशोधन या वन ज़ीरो फर्स्ट। तो जब वो संशोधन किया गया तो उसमें हमने जीएसटी एक्ट बनाया था, जिसमें हम सीएसटी, वैट, एक्साइज इन सबको जो अलग-अलग टैक्सेस थे कंबाइन करके बना दिया था। वो संविधान में संशोधन किया गया था। गुड्स और सर्विसेज को पहले क्लासीफाई नहीं किया हुआ था, लेकिन इस एक्ट में क्लासीफाई भी किया गया था। अब आप आ जाइए सेकंड पेज पे, जिसमें लिखा हुआ IGST Act. आईजीएसटी में आप क्या करेंगे, levy and collection of tax, ये हम कर चुके हैं। कौन से ट्रांजैक्शन पे लगेगा? इंटर स्टेट पे। ये हमें पता है कौन लगाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। उसके बाद डेफिनेशन पे आ जाइए बच्चे, ये पेज मिल गया सबको?
Definitions under IGST girls respond करो प्लीज़।
यस मैम मिल गया।
ठीक है, as per definitions CGST act या फिर सेंट्रल टैक्स के अकॉर्डिंग कहा गया है कि जो आपका फर्स्ट डेफिनेशन है सीजीएसटी एक्ट, ये कह रहा है कि इसका मतलब ऐसे टैक्सेस जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट गुड्स और सर्विसेज पे लगाती है, क्योंकि ये हमारा आईजीएसटी है। इसके थर्ड पॉइंट पे आइए आप, कॉन्टिन्यूस जर्नी। इसको हम अगर सप्लाई की बात करें, हमने कहा था कि पहले वाले जो एरा था जीएसटी से पहले वाला एरा, उसमें हम सेल परचेज इन टर्म्स का यूज़ करते थे, लेकिन जीएसटी में हम क्या टर्म यूज़ करते हैं बच्चे? जीएसटी में हम कौन सी टर्म यूज़ करते हैं?
Ma'am supply.
Supply. ठीक है, अब यहाँ पे पॉइंट है कॉन्टिन्यूस जर्नी, इसको हम कॉन्टिन्यूस सप्लाई भी कह सकते हैं। इसका मतलब जब आपने एक जगह से दूसरे जगह पे गुड्स सप्लाई करनी है या फिर थ्रू आउट the year आप सप्लाई कर रहे हो, या फिर आपने एक ही बार अगर किसी रिसिपिएंट से ऑर्डर लिया है लेकिन उसको क्वार्टरली बेसिस या मंथली बेसिस पे आप बार बार सप्लाई कर रहे हो, ये है आपका कॉन्टिन्यूस जर्नी या कॉन्टिन्यूस सप्लाई। आपके पास यहाँ पे जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है कि आप एक सिंगल टिकट या एक से ज़्यादा टिकट, it means या इनवॉइस, एक ही इनवॉइस या फिर बार बार अगर इनवॉइस काट रहे हो लेकिन सप्लायर आपका एक ही है, या किसी एजेंट के बिहाफ पे आप कर रहे हो, या फिर किसी दूसरे सप्लायर की भी, दूसरे सप्लायर की सर्विसेज के केस में हेल्प ले रहे हो, तो आप सर्विस अपनी कॉन्टिन्यूस दे रहे हो, सप्लाई कॉन्टिन्यूस कर रहे हो, लेकिन उसको कहीं पे रोक नहीं रहे हो। जैसे आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं, आप मान लो सप्लायर हो, आपको अगर गुड्स अपनी हिमाचल प्रदेश भेजनी है, पहली कंडीशन ये इंटर स्टेट हो गई क्योंकि हरियाणा और हिमाचल के बीच में है, लेकिन जब आप यहाँ से गुड्स भेज रहे हो तो क्या बीच में कोई और स्टेट नहीं आएगा? बच्चे क्या बीच में कोई और स्टेट नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब आप कहते हो कि आपके गुड्स जब यहाँ से हरियाणा से निकल के मान लो दिल्ली तक जाती हैं, अब आपने क्या किया, दिल्ली में हो सकता है आपने कोई दूसरा ट्रांसपोर्टर हायर किया हुआ हो जो आपके गुड्स को दिल्ली से हिमाचल तक लेके जाएगा। अब आपको ये नहीं पता वो डायरेक्टली हिमाचल तक लेके जाएगा या नहीं, आप फिर से उससे कॉन्ट्रैक्ट की बात करेंगे कि आप इन गुड्स को जो कि हमने हिमाचल पहुंचानी है आप कहाँ तक डिलीवर करोगे।
अगर वो आपको कहते हैं कि हम आपको चंडीगढ़ तक सप्लाई कर सकते हैं, इससे आगे हमारी ट्रांसपोर्ट सर्विस नहीं है, तो गुड्स जो हरियाणा से चली थी, हरियाणा से दिल्ली, दिल्ली के बाद आपने इनवॉइस एक ही काटा है, यहाँ से आपकी दिल्ली गई, दिल्ली से चंडीगढ़, चंडीगढ़ से आगे आपकी हिमाचल तक जहाँ तक आपने भेजनी थी वहाँ तक गई, इनवॉइस एक था लेकिन आपके सप्लायर एक था, लेकिन जिनके सर्विसेज आप ले रहे हो वो एक से ज़्यादा हो गए, यानी कि कॉन्टीन्यूस सप्लाई है। अगर वही पर्सन आपको दोबारा ऑर्डर देता है तो हो सकता है आपको सेम यही प्रोसेस फॉलो करना हो, बीच में कहीं पे भी आपका रुकता नहीं है, ये सप्लाई आपकी कॉन्टीन्यूस चलेगी। दूसरा एग्जाम्पल इसका सुनो, मान लो अगर आपको हिमाचल का ही ले लो, आपको घूमने जाना है, शिमला जाना है, तो यहाँ से कोई सीधी ट्रेन आपको शिमला नहीं लेके जाती। कंडीशनली आप जब जहाँ से भी अपनी सिटी से, दिल्ली से, न्यू दिल्ली से, जहाँ से भी आप ट्रेन लेते हैं, अगर आप ट्रेन में जा रहे हैं तो आपने मान लो एक टिकट ली कि मुझे शिमला की टिकट दे दो, लेकिन कालका जाके आपको चेंज करनी पड़ती है। आपके पास दो ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन, आप यहाँ से कालका जाइए, कालका से आप दूसरी टिकट लो कि मुझे शिमला जाना है। बेटर ऑप्शन इज़ आप दिल्ली से शिमला की इकट्ठी टिकट लो, आप दिल्ली से कालका तक जाओ, कालका उतर जाओ, आपको दोबारा टिकट नहीं लेनी, उसी जगह पे खड़े खड़े जो ये इंडियन रेलवेज़ है, जो बड़े वाली ट्रेन्स होती हैं, ये वाली ना आके, बल्कि जो छोटी ट्रेन्स शिमला जाती हैं आप उसमें बैठ सकते हो। टिकट दोबारा नहीं खरीदी, उसी जगह पे आपको दूसरा ऑप्शन अवेलेबल हो गया ताकि आपकी जर्नी कंप्लीट हो जाए। आप समझ गए बच्चे? Girls, is it clear to you?
Yes. Yes ma'am. Yes ma'am.
यानी कि एक एक सर्विस को लेने के लिए या एक सप्लाई को टोटली रिसीव करने के लिए हो सकता है आपको एक से ज़्यादा सर्विस लेनी हो। जैसे आप लोग मेट्रो से, I think आप सब भली भांति परिचित हो, मेट्रो में आपको क्या होता है, आपको कहीं आगे जाना है और आपकी वो ट्रेन मेट्रो आधे रास्ते तक ही जा रही है, तो आप उसे एक स्टेशन पहले उतर जाते हो ना,
Yes
है ना। मेट्रो में तो I think आप, आप में से मोस्टली ने ट्रैवल किया होगा, हम एक स्टेशन पहले उतर जाते हैं। तो क्यों उतरते हैं हम वहाँ पे? क्योंकि हमें आगे जाना है, आगे जाने के लिए हमें एक स्टेशन पहले उतरना पड़ता है। क्या आप दोबारा टिकट लेने नीचे जाते हो, टोकन लेने दोबारा जाते हो? नहीं,
नहीं मैम एक ही बार लेते हैं ना जहाँ पे जाना होता है वहाँ के एक ही बार
हाँ एक ही बार लेते हो, वहाँ पे आप खड़े रह हो जाते हो कि दूसरी मेट्रो आएगी उसमें बैठ के वो मुझे मेरे डेस्टिनेशन तक पहुँचाएगी। तो क्या आपने दोबारा टिकट ली? नहीं। आप कहीं और गए? नहीं। This is continuous supply. ठीक है, अब उसके बाद Next point हमारे पास आता है कस्टम फ्रंटियर्स ऑफ इंडिया, यानी कि इंडिया की रेंज में आ जाना।
Okay ma'am. Yes ma'am.
जैसे ही कोई गुड्स या कोई भी सप्लाई आपकी इंडियन रेंज में आ जाती है, इंडिया के लिमिट्स में आ जाती है, वो आपकी एक तो इंटर स्टेट वाली ट्रांजैक्शन हो जाएगी और दूसरा वो कस्टम एक्ट 1962 उसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। इसी तरह से एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, यानी कि जो गुड्स इंडिया से बाहर जा रही हैं वो आपकी, आपने पढ़ा हुआ है, एग्जाम्प्ट होती हैं। इसी तरह से आप सर्विसेज भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। जैसे अब इसने एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस में क्या इंक्लूड किया है, आपका सप्लायर तो इंडिया में है लेकिन रिसिपिएंट इंडिया से बाहर है, तभी तो हम उसको एक्सपोर्ट कहेंगे। या फिर अगर प्लेस ऑफ सप्लाई इंडिया से बाहर है, क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड है, यानी कि जहाँ पे आपकी सप्लाई कंज्यूम होगी वहीं पे आप टैक्स लगाओगे। फोर्थ पॉइंट, आपकी पेमेंट अगर किसी फॉरेन एक्सचेंज में आपको रिसीव हुई है तो भी हम इसको एक्सपोर्ट कहेंगे। अगर सप्लायर और रिसिपिएंट डिस्टिंक्ट पर्सन, अलग पर्सन नहीं है, हमने पैन वाला एक टर्म पढ़ा था, अगर कोई पर्सन अपने पैन से अपनी तीन फर्म्स को रजिस्टर कराता है, उसका वो पैन नंबर एक ही है, उस एक ही अकाउंट नंबर से जब कोई पर्सन अपनी तीन फर्म्स का, चाहे वो तीनों फर्म्स अलग-अलग स्टेट में ही क्यों ना हो, जब उनका रजिस्ट्रेशन कराएगा तो उन तीनों फर्म्स के रजिस्ट्रेशन के बिहाफ पे उस व्यक्ति को अलग व्यक्ति माना जाएगा। हमने ये टर्म पढ़ी हुई है पहले। उसके बाद हमारे पास आता है, बच्चे यहाँ तक क्लियर है सबको?
Yes ma'am.
यहाँ तक किसी का कोई डाउट है तो पहले पूछ लो। चलो फिर आगे करते हैं। आगे हमारे पास, अ, इसमें डायग्राम में आपको यही बना रख के, बना के दे रखा है। आपको पेमेंट फॉरेन एक्सचेंज में मिली, आपकी सप्लाई बाहर है, आपका रिसिपिएंट बाहर है, सप्लायर इंडिया का है। उसके बाद आता है फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट। जैसे आपकी लैंड बिल्डिंग होती है, अब आपके पास दो चीज़ें होंगी। पहला, आपके बिजनेस का registered office, it may be related to supplier और it may be related to recipient. अगर सप्लायर की बात है, अगर हम, हमें कुछ भी नहीं कह रखा तो हम मानेंगे कि सप्लायर रजिस्टर्ड है, और अगर सप्लायर रजिस्टर्ड नहीं है तो कौन देगा टैक्स? बच्चे सप्लायर रजिस्टर्ड नहीं है तो टैक्स कौन देता है,
Recipient ma'am.
किस बिहाफ पे, उसको क्या कहते हैं?
Forward.
नहीं बच्चे, फॉरवर्ड चार्ज तो सिंपल है जब सप्लायर देता है tax, Reverse charge.
Reverse charge. Reverse charge.
अब एक तो बात आती है आपकी, अ, आपके बिजनेस के प्लेस की, दूसरा उसके सिवा यानी कि आपका बिजनेस का रजिस्ट्रेशन जिस जगह पे हुआ है उस जगह के सिवा अगर आपके बिजनेस की कोई और जगह है जो कि परमानेंट नेचर की है, उसको हम फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं। सप्लायर या रिसीवर इस जगह से भी अपनी सप्लाई को कंटिन्यू कर सकता है। इसके डायग्राम में देखिए, फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट यानी कि एक ऐसी जगह जो कि आपके रजिस्टर्ड बिजनेस की जगह से कोई दूसरी जगह होगी, जिसमें जो कि परमानेंट नेचर की होती है। उसके बाद यहाँ से आप अपनी गुड्स या सर्विसेज को सप्लाई भी कर सकते हो और रिसीव भी कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट आता है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। आपको पता है आप जीएसटी लगाते हो, चाहे वो गुड्स हो चाहे वो सर्विसेज हो। और आईजीएसटी की जब हम बात कर रहे हैं तो आईजीएसटी कंबाइंड मैनर में लग रहा है। एक स्टेट से निकल के जब दूसरे स्टेट में गुड्स जाती हैं तो जो राज्य सेल कर रहा है या जो राज्य परचेज कर रहा है वो अपने अपने टैक्स नहीं लगा पाते, इसलिए उनको कंपेंसेट करने के लिए हम IGST Act में भी स्टेट का भी शेयर रखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास गवर्नमेंट। जब IGST Act की आप बात करोगे तो इसमें गवर्नमेंट का मतलब होता है सेंट्रल गवर्नमेंट। बच्चे ये वो पॉइंट्स हैं जो IGST Act में आपको समझने होते हैं और ये सब हम पहले कर चुके हैं। इम्पोर्ट, कोई इंडियन टेरिटरी में जैसे ही कोई वस्तु या आ, कोई सेवा आ रही है, गुड्स या सर्विसेज आ रही हैं, that would be noted as import. इसी तरह से आप सर्विसेज भी इंपोर्ट कर सकते हो। आपका रिसिपिएंट इंडिया में है लेकिन सप्लायर आपका इंडिया से बाहर है, अगर वो सप्लाई आपकी इंडिया में कंज्यूम हो रही है तो आप कहेंगे कि ये इम्पोर्ट है। उसके बाद ट्वेल्थ पॉइंट इंटीग्रेटेड टैक्स यानी कि कंबाइंड टैक्स है गुड्स और सर्विसेज के ऊपर जो इकट्ठा करके लगाया जाएगा। उसके बाद थर्टीन पॉइंट आप देखिए, इंटरमीडियरी। इंटरमीडियरी यानी कि मध्यस्थ, जैसे प्रिंसिपल एजेंट हो सकते हैं, जैसे सप्लायर अपने किसी आ, किसी और पर्सन को ऑर्डर दे सकता है, या फिर अगर कोई भी ऐसा पर्सन जो आपकी गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई को करने में आपकी हेल्प करता है, जो उनको फैसिलिटेट करेगा या जो आपकी सप्लाई को अरेंज करेगा, वो सब आपके इंटरमीडियरीज हो सकते हैं। उसके बाद आप इंटरमीडियरी में किन लोगों को इंक्लूड नहीं करोगे, जब वो मध्यस्थ अपने बिहाफ पे अगर गुड्स को सेल करता है तो वो मध्यस्थ नहीं है, वो इंटरमीडियरी नहीं है। लेकिन अगर कोई पर्सन, कोई ब्रोकर, कोई एजेंट अपने मालिक के बिहाफ पे यानी कि सप्लायर के बिहाफ पे गुड्स को सेल कर रहा है तो उसको हम इंटरमीडियरी कहेंगे। अगर कोई व्यक्ति अपने अकाउंट पे कर रहा है, अपने नाम से कर रहा है, तो वो इंटरमीडियरी नहीं है। उसके बाद fourteen point, location of recipient of services, यानी कि आप सर्विसेज कहाँ पे ले रहे हो, ये हम पहले कर चुके हैं प्लेस ऑफ सप्लाई में। पहला आपके बिजनेस का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे है, यानी कि जहाँ पे आपको सब, आप सर्विसेज कंज्यूम कर रहे हो वहीं पे उनका हमने प्लेस ऑफ सप्लाई बनाया था। दूसरा फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद location of establishment most directly concerned, यानी कि जहाँ पे आप किसी सप्लाई को रिसीव कर सकते हो, ना तो वो आपके बिजनेस के रजिस्टर्ड जगह हो, ना वो आपका कोई फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट हो। अगर आपने किसी और जगह का नाम दिया हुआ है कि आप ये सर्विसेज यहाँ दे सकते हो तो उसको भी हम लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट में इंक्लूड करेंगे। अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो रिसिपिएंट का रेजिडेंस का एड्रेस हमारे पास होता है, हम उसके रेजिडेंस को ही location of recipient of services consume एज्यूम कर लेंगे और उसके बेसिस पे हम वहाँ पे टैक्स इम्पोज कर देंगे। सेम केस सप्लायर के साथ भी वही है, या तो उसके बिजनेस की जगह, उसका फिक्स्ड एस्टैब्लिशमेंट किसी जगह से वो डायरेक्टली रिलेटेड है, यानी जहाँ से वो सप्लाई कर सकता है और जहाँ से रिसीवर सप्लाई रिसीव कर सकता है। अगर ये सब नहीं है तो सप्लायर का रेजिडेंशियल एड्रेस हम पिक करेंगे और उसको हम प्लेस ऑफ सप्लाई कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है sixteenth point, non taxable online recipient. ये बच्चे मैंने आपको स्टार्टिंग के लेक्चर्स में बताया था। अगर गवर्नमेंट या कोई लोकल अथॉरिटी, कोई गवर्नमेंटल अथॉरिटी या कोई इंडिविजुअल गवर्नमेंट के बिहाफ पे पब्लिक इंटरेस्ट में यानी जनहित में अगर कोई कार्य कर रहा है तो ऐसी, ऐसा काम करने के लिए अगर वो कोई गुड्स या सर्विसेज रिसीव करता है तो वो आपके नॉन टैक्सेबल हैं। ऐसे रिसिपिएंट को जो कि ऑनलाइन सर्विसेज को या गुड्स को रिसीव कर रहा है उसको हम टैक्सेबल लिमिट में नहीं रखेंगे, उनके ऊपर कोई भी जीएसटी नहीं लगेगा, चाहे वो सीजीएसटी हो, एसजीएसटी हो या आईजीएसटी हो। इसके डायग्राम में देखिए, नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रिसिपिएंट, इसका मतलब कोई गवर्नमेंट, कोई इंडिविजुअल, कोई अथॉरिटी, कोई पार्लियामेंट हो सकता है इसमें, कोई स्टेट का कानून हो सकता है जिसमें कम से कम 90% गवर्नमेंट का होल्ड होता है, उनको हम गवर्नमेंट एस्टैब्लिशमेंट या गवर्नमेंट अथॉरिटी कहेंगे। अगर ऐसी कोई अथॉरिटी, सेकंड जो डायग्राम, सेकंड पॉइंट बना हुआ है, यानी कि ऐसे रिसिपिएंट अगर कोई ऑनलाइन इंफॉर्मेशन रिसीव कर रहे हैं, किस लिए, वो सिर्फ पब्लिक इंटरेस्ट के लिए कर रहे हैं, यानी कि ना तो वो इससे कोई बिजनेस चलाएँगे, कोई प्रोफेशन कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ पब्लिक इंटरेस्ट में काम कर रहे हैं, और वो इंडिया की अगर टैक्सेबल एरिया में आते हैं तो भी ऐसे रिसिपिएंट को हम नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रिसिपिएंट कहेंगे। बच्चे क्लियर है ये चीज़? सिक्सटीन पॉइंट क्लियर है?
Yes ma'am.
Seventeen देखिए, बस ये हो गए पॉइंट्स, इतना ही है ये चैप्टर। उसके बाद है ऑनलाइन इंफॉर्मेशन और डाटाबेस को अगर कोई पर्सन एक्सेस कर रहा है, यानी कि अगर कोई सर्विस आप ऑनलाइन यूज़ कर रहे हो, जैसे आप इंटरनेट पे एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, आप इंटरनेट पे गेम खेल रहे हो, आप अपने डाटा को स्टोर कर रहे हो, आप इंटरनेट पे बुक्स पढ़ना चाहते हो, मूवी देखना चाहते हो, तो जिनमें आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की हेल्प चाहिए, जो किसी नेटवर्क की सपोर्ट के बिना आप जिन सर्विसेज को कंज्यूम नहीं कर सकते हो, ये सब आपका ऑनलाइन चाहे क्यों ना ट्रीट हो। हमने एक टर्म पढ़ी थी ई कॉमर्स ऑपरेटर, याद है बच्चे? हमने ई कॉमर्स ऑपरेटर पढ़ा था, याद है या भूल गए हो?
Yes ma'am. याद है।
याद है ई कॉमर्स ऑपरेटर वो टैक्स पे करेगा, अगर उसका कोई फिजिकल अपीयरेंस नहीं है तो अपना कोई रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट करेगा, अगर रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है, नहीं अपॉइंट कर रखा तो कोई भी पर्सन जो उसको रिप्रेजेंट कर रहा हो वो टैक्स देगा।
Yes ma'am.
उसके बाद एटीन्थ पॉइंट में आइए आउटपुट। बच्चे एक होता है इनपुट, एक होता है आउटपुट। इनपुट यानी कि इनपुट आप जो भी रिसीव कर रहे हो या फिर आप जो भी मैन्युफैक्चर कर रहे हो। दूसरा आउटपुट आप जो भी सेल कर रहे हो यानी जो भी सप्लाई कर रहे हो। अब जो आप सप्लाई कर रहे हो आउटपुट टैक्स का मतलब जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हो उसके ऊपर आप आईजीएसटी दोगे। इसमें क्या इंक्लूड नहीं करोगे? सप्लायर जब रजिस्टर्ड नहीं है तो रिसिपिएंट देगा, वो किसके अंडर देगा? रिवर्स चार्ज के अंडर। स्पेशल इकोनॉमिक जोन का मैंने आपको इनपुट आउटपुट करके करवाया था, याद है बच्चे या भूल गए हो?
Ma'am yes
अगर कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन या फिर कोई स्पेशल इकोनॉमिक यूनिट का कोई डेवलपर अपनी प्रोड्यूस्ड आउटपुट को बाहर बेच रहा है तो जहाँ पे वो बेच रहा है उसके ऊपर हमने टैक्स लगाना है। अगर वो जिस राज किसी और राज्य में कर रहा है तो हमने उसके ऊपर आईजीएसटी इम्पोज करना है। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट पॉइंट पे आइए, सप्लाई। सप्लाई आप सबको पता है, गुड्स और सर्विसेज, हम जिस भी चीज़ की सेल या परचेज कर रहे हैं उसको हम सप्लाई कह रहे थे। टैक्सेबल टेरिटरी यानी कि जो एरिया इंडिया की टैक्सेबल रेंज में आता है that is taxable territory. Zero rated supply जिनके ऊपर हम टैक्स नहीं लगाते, जैसे एक्सपोर्ट के ऊपर नहीं लगाएंगे या फिर स्पेशल इकोनॉमिक जोन पे नहीं लगाएंगे। ट्वेंटी फोर्थ है words and expressions used and not defined in IGST। ये कह रहे हैं कि अगर आईजीएसटी में आपने कोई चीज़ डिफाइन नहीं की कोई बात नहीं, आईजीएसटी से पहले तो जीएसटी एक्ट बन चुका था और जीएसटी एक्ट में चार टर्म्स लिखी गई थी, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी। तो इसका मतलब अगर कोई चीज़ आईजीएसटी में नहीं लिखी, डजेंट मैटर, आपको उन चीज़ों का मीनिंग सेम वही लेना है जो कि आपको सीजीएसटी एक्ट में या फिर जीएसटी लॉ में किसी भी एक्ट के अंडर लिखा गया है, तो वो सारे भी आपके आईजीएसटी के अंदर वैसे ही अज्यूम होंगे जैसा कि जीएसटी लॉ के बाकी एक्ट्स में लिखा गया है। बच्चे क्लियर है यहाँ तक सबको?
Yes ma'am.
ये था।